जौनपूर के पूर्व सांसाद धरंजय सिंग को इलाहबाद हाई कोट ने सनीवार को जमानत दे दी है हाई कोट ने सनीवार को उनकी जमानत से जुड़ी आजिका पर दोपहर करीब 12 बजे अपना फैसला सुनाया है कोट ने अपना फैसला सुनाते हुए उन्हें जमानत तो दे दी लेकिन सजा पर रोक नहीं लगाई है इस वज़ा से पूर्व सांसाद अभी चुनाव नहीं लड़ पाएंगे धननजय सिंग को जौनपूर की स्पेशल कोट ने साथ साल की सजा सुनाई थी इसके बाद उन्होंने कोट में इस फैसले के खिलाव हाई कोट में पिछले महीने याच का दाखिल की थी इस मामले में सुनवाई पूरी होने के बाद कोट ने 25 अपरेयल को अपना जज्ज्मेंट रिजल्व कर लिया थी अब सनिवार को कोट ने इस मामले में अपना फैसला सुनाते हुए उन्हें जमानत दे रही है हाला कि हाई कोट से जमानत मिलने के बाद भी वह चुनाव नहीं लड़ पाएंगे क्योंकि कोट ने उनकी सजा पर रोक नहीं लगाई है कोट ने पूर्व सांसत की सजा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है इस मामले में हाई कोट के जस्टिस संजे कुमार सिंग की सिंगल वेंच ने पैसला सुनाया है आपको बता दे कि अपहरण के एक मामले में धननजस सिंग को साथ साल की सजा मिली थी धनंजे सिंग ने इलाहबाद हाई कोट में अपील दाखिल कर ट्रायल कोट के फैसले को चुनौती दी थी वकीलों ने कहा था कि उनका मुवक्किल सियासी साजिस का शिकार हुआ है